नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ द नगरी मीडिया। आज हम बात करेंगे फिल्म रामायण के बारे में। niteshtiwari के डायरेक्शन में बन रही फिल्म रामायण लगातार खबरों में है। एनिमल के बाद ranbir kapoor अपनी अगली फिल्म रामायण को लेकर लगातार खबरों में बने हुए हैं। अल्फा मेल के बाद फैंस उनका पुरुष राम अवतार देखने के लिए इंतजार नहीं कर पा रहे हैं। इसी बीच अब फिल्म में sita के रोल के लिए नई एंट्री और एग्जिट की खबर आई है। फिल्म की कास्टिंग को लेकर हर दिन कुछ ना कुछ नए अपडेट सामने आते ही रहते हैं। इस फिल्म की स्टार कास्ट में अब तक राम के किरदार के लिए ranbir kapoor, विभीषण के रोल के लिए vijaysethupathi और hanuman के किरदार के लिए सनी देओल को कंफर्म किया गया था। sita का किरदार निभाने के लिए sai pallavi को फाइनल किया गया था। हालांकि अब खबर आ रही है कि niteshtiwari ने उन्हें फिल्म से रिप्लेस कर बॉलीवुड एक्ट्रेस जाह्नवी कपूर को कास्ट करने का प्लान कर लिया है। फर्स्ट पोस्टर की रिपोर्ट के माने तो माता sita के रोल के लिए niteshtiwari ने जाह्नवी कपूर से ही संपर्क किया था। रामायण को लेकर सामने आई इस खबर ने sai pallavi के फैंस को शॉक कर दिया है और वहीं जाह्नवी कपूर के फैन फॉलोइंग में खुशी की लहर देखने को मिल रही है। रिपोर्ट्स की माने तो रामायण के मैक्स ने जाह्नवी कपूर का छिपा टैलेंट पहचान लिया, जिसे वह दुनिया भर के सामने लाना चाहते हैं। कहा जा रहा है कि जाह्नवी कपूर माता sita के किरदार के लिए मैक्स को परफेक्ट लगी हैं और इसी वजह से उन्हें जाह्नवी कपूर को चुना है। हालांकि मैक्स की तरफ से sai pallavi के एग्जिट और जाह्नवी कपूर की एंट्री पर अभी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया है। ranbir kapoor स्टार रामायण जल्दी फ्लोर पर आने वाली है। niteshtiwari की डायरेक्टिंग फिल्म की शूटिंग बड़े पैमाने पर मुंबई में होगी। रणवीर बेहद जल्दी राजधानी में लगभग 60 दिनों तक शूटिंग करेंगे। इसके बाद लंदन में भी एक शेड्यूल होगा। रामायण के लंका वाला हिस्सा लंदन में ही करीब 60 दिनों तक दोबारा शूट किया जाएगा। इस शेड्यूल में रणवीर के साथ अभिनेता यश भी शामिल होंगे। बताया जा रहा है कि राम के रोल को निभाने के लिए रणवीर ने शराब, मांसाहारी भोजन के साथ-साथ देर रात पार्टियों को भी छोड़ दिया है। ऐसी न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल द नगरी मीडिया के साथ। धन्यवाद।